हेलो नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो पे Naveen gk gs चैनल पे। तो जैसा कि आप सभी छात्र जो है काफ़ी गलती कर रहे हैं, काफ़ी मिस्टेक कर रहे हैं, काफ़ी कमेंट आ रहा है जो सर Part-A और Part-B फॉर्म को जो है कैसे फिलअप करना है और जो है check slip biometric form को जो है कैसे फिलअप करना है। तो अभी जो है देख लीजिए जो check slip और जो है biometric form को कैसे फिलअप करना है और जो है Part-A और Part-B को जो है कैसे फिलअप करना है, सही सही और स्पष्ट देख लीजिए, क्योंकि काफ़ी छात्र का कमेंट आ रहा है और गलती भी हो रहा है, तो जो है गलती आप सभी जो है नहीं कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर जो है ये पार्ट, पार्ट जो है ए फॉर्म है, ठीक है। यहाँ पर देखिए Part-A लिखा हुआ है, जो कि आप एग्जामिनेशन से पहले जो है जब फॉर्म अप्लाई किए थे तो उसी समय जो है आप ये फॉर्म जो है डाउनलोड किए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं बीसीसी बोर्ड है, इसका जो है हार्ड कॉपी। तो देखिए इसको जो है कैसे फिलअप करना है। तो यहाँ पर जो है इसमें फ़ोटो तो आपको लगाना ही लगाना है, ठीक है। फ़ोटो लगाने के बाद जो है आपको यहाँ पर सिग्नेचर कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं बगल में जो है क्या करना है, आपको यहाँ पर सिग्नेचर कर देना है, ठीक है। यहाँ पर जैसे इंग्लिश है तो इंग्लिश है और यहाँ पर हिंदी है तो हिंदी में सिग्नेचर कर देना है। उसके बाद क्या करना है आपको, तो देखिए नीचे आएंगे तो नीचे आएंगे तो उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या करना है, तो क्लियर यहाँ पर देख लीजिए, जिससे कि आप लोग को गलती नहीं हो। काफ़ी छात्र जो है गलती कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए डेट और पैलेस, तो डेट और पैलेस जो है आप जिस दिन counselling होगा उस दिन दे दीजिए, और कहाँ हो रहा है वो डिस्ट्रिक्ट का जो है यहाँ पर नाम दे दीजिएगा, जगह का नाम दे दीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद देखिए क्या करना है, नीचे आना है आपको, और नीचे आने के बाद जो है आप यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर, और उसके बाद देखिए इसमें कैसे क्या फिलअप करना है। तो काफ़ी छात्र जो है गलती कर रहे हैं, तो ऐसा गलती आप सभी नहीं कीजिएगा। देखिए यहाँ पर जो है दिया हुआ है फर्स्ट counselling, तो अभी जो है फर्स्ट counselling ही चल रहा है, सेकंड counselling अभी नहीं हुआ है, ना ही मॉपअप counselling हुआ है, ठीक है। तो इसको और इसको अभी नहीं फिल करना है। आप सभी को क्या करना है, फिल सिर्फ और सिर्फ ये करना है फर्स्ट counselling, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए रोल नंबर फिल कर दीजिएगा इसमें, और उसमें जो है कैटेगरी, इसमें जो है जो भी कैटेगरी से आते हैं बीसी, ईबीसी, एससी, एसटी, जो भी कैटेगरी से आते हैं यहाँ पर फिल कर दीजिएगा। ये सीर-, मैट्रिक सीरियल जो है ये आपको छोड़ देना है, ठीक है। यहाँ पर जो है इंस्टीट्यूट ये भी जो है आपको छोड़ दीजिएगा। यहाँ पर जो है Trade और कोर्स ये भी आपको छोड़ देना है। सिर्फ आपको जो है यहाँ पर सिग्नेचर ऑफ the candidate, तो इस पर जो है सिग्नेचर यहाँ पर जो है आप क्या कीजिएगा कर लीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद जो है यहाँ पर कुछ नहीं करना, नीचे जो है आपको डेट मेंशन कर देना है जो दिन counselling है आपका, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है फ़ोटो लगा देना है, और फ़ोटो कितना लग रहा है तो 10 कॉपी अभी जो है ऑनलाइन लेकर के जाइएगा, जिससे कि ऑनलाइन अभी जो है हो रहा है तो इसमें जो है 10 कॉपी लग रहा है फ़ोटो, ठीक है। उसके बाद देखिए डॉक्यूमेंट से रिलेटेड वीडियो अपलोड है और उसको ज़रूर जा कर के एक बार देख लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है जो भी यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, अभ्यर्थी द्वारा घोषणा पत्र, ये जो भी हिंदी में लिखा हुआ है स्पष्ट इसको जो है यहाँ पर लिख देना है, ठीक है।
यहाँ पर जो है नीचे में इसको देख करके मेरे द्वारा ऊपर अंकित की गई जो भी लाइन लिखा हुआ है वही चीज़ यहाँ पर सेम टू सेम फिल कर देना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर पैलेस का नाम आपको फिल कर देना है। उसके बाद जो है डेट फिल कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है सिग्नेचर इंग्लिश में कर देना है और यहाँ पर जो है सिग्नेचर जो है हिंदी में कर देना है, ठीक है। उसके बाद चलिए नीचे देख लीजिए, यहाँ पर जो है क्या करना है आपको जो है अभिभावक द्वारा घोषणा, तो यहाँ पर जो है आपको क्या करना है, यहाँ पर फादर का नाम फिल करना है या जो है माता का नाम फिल करना है या पति है तो पति का नाम फिल कर देना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपका ऑलरेडी नाम फिल रहेगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर फादर का घोषणा पत्र है ये, तो आप जो है यहाँ पर फिल कर दीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है पैलेस फिल कर दीजिएगा और डेट वही चीज़ फिल कर दीजिए जहाँ counselling हो रहा है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है पिता का या अभिभावक का या पति का जो भी है यहाँ पर सिग्नेचर कर देना है, ठीक है। आप करवा लीजिएगा घर से या तो जो है अपने डुप्लीकेट जैसे करते होंगे वैसे कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं आ, आने वाला है। उसके बाद जो है इस, इस जगह पर जो है सेम सिग्नेचर यहाँ पर जो है माता करेंगे तो माता का, पिता करेंगे तो पिता का कर देना है, ठीक है, सेम सिग्नेचर। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है लिस्ट, तो यहाँ पर जो है इंक्लोजर में जो है आप जो भी डॉक्यूमेंट दे रहे हैं, मार्कशीट टेंथ का लग रहा है, टेंथ का एडमिट कार्ड लग रहा है और प्रोविजनल लग रहा है, तो उसको जो है सीरियल वाइज लिख देना है। उसके बाद जांच पर्ची दे रहे हैं तो जांच पर्ची लिख देना है। उसके बाद जो है आपका check slip हो गया, उसके बाद जो है Part-A Part-B दे रहे हैं उसको फिल कर देना है और जो जो डॉक्यूमेंट आप दे रहे हैं उसको यहाँ पर जो है फिल कर देना है स्पष्ट रूप से सीरियल वाइज, ठीक है। ये तो हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है आपको फर्स्ट counselling के लिए जो है दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट counselling के लिए जो है यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश में जो है सिग्नेचर होगा, यहाँ पर जो है आपका थंब लगाया जाएगा, ठीक है। तो ये जो है आप सभी जो है यहाँ पर फुल सिग्नेचर कैंडिडेट यहाँ पर कर दीजिएगा और यहाँ पर जो है हिंदी इंग्लिश में करना होगा तो और, और यहाँ पर कुछ नहीं फिल करना है, ये सब छोड़ देना है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए फिर से जो है आपको फर्स्ट counselling में जो भी है फिल कर देना है। उसके बाद जो है इसमें जो है फर्स्ट counselling में फिल तो कर दिया, उसके बाद देखिए क्या करना है। तो यहाँ पर भी जो है आपका रोल नंबर और कैटेगरी फिल करके छोड़ देना है और कुछ फिल नहीं करना है। जो नहीं समझ में आए तो वहाँ पर फिल हो जाएगा आपका ऑलरेडी, ठीक है। और बस इतना तो कर दिए, बस ये फॉर्म जो है ओके हो जाएगा आपका। उसके बाद देखिए यहाँ पर check slip कैसे फिल करना है। और देखिए इसका दो कॉपी लग रहा है आपका जांच पर्ची का जो है दो कॉपी लग रहा है। और इसको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां पर क्लिक कीजिएगा, check slip biometric form तो आराम से डाउनलोड हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। इसमें भी जो है काफ़ी छात्र नहीं समझ पा रहे हैं और गलती कर रहे हैं, तो देखिए सबसे पहले गर्ल्स और बॉयज़ दोनों देख लीजिए, क्योंकि गर्ल्स को थोड़ा समझने में समझ नहीं पा रहे हैं वो जो है गलती फिल कर दे रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपका नाम हिंदी में यहाँ पर फिल कर देना है सबसे फर्स्ट नंबर में। उसके बाद जो है अंग्रेजी में आपको नाम फिल कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है रोल नंबर, क्रमांक जो भी है आपका एडमिट कार्ड पर देख करके जो है फिल कर दीजिएगा। कोटि जो भी कोटि से आते हैं आपको कोटि यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद देखिए मेधा क्रम ओपन मेरिट लिस्ट, तो इस बार जो है रिजल्ट दिया गया है, एक बिहार लेवल पे है और एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है। गर्ल्स में जो है तीन तरह के है, बिहार लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल और जो है वोमेन आईटीआई। तो देखिए यहाँ पर स्पष्ट लिखा गया है ओपन मेरिट लिस्ट जो बिहार लेवल पर है उसको जो है यूआर कैटेगरी का इसमें फिल कर देना है कितना रैंक है, और जो है कोटि में कितना रैंक है यूआर कैटेगरी में, तो इसमें फिल कर देना है ओपन मेरिट लिस्ट में। ओपन वाला हो गया। उसके बाद फोर्थ नंबर में क्या करना है, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट वाला देखिएगा जो भी आपका है डिस्ट्रिक्ट में कितना रैंक है, तो यहाँ पर यूआर कैटेगरी का डिस्ट्रिक्ट वाला और जो है यहाँ पर कोटि का जो है डिस्ट्रिक्ट वाला फिल कर दीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है पिता का नाम फिल कर देना है और अस्थायी पता जो भी आपका पता है वो फिल कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है क्या दिया गया है वो देखिए, विद्यालय या महाविद्यालय का नाम जहाँ तत्काल अध्ययन कर रहे हैं। तो तत्काल जो है अध्ययन अगर आप कहीं पर कर रहे हैं या पास आउट हो गए हैं, ठीक है, कहीं पे पास आउट है तो वहाँ का फिल कर दीजिएगा, या अध्ययन आप सभी कहीं कर रहे हैं वहाँ का फिल कर दीजिएगा विद्यालय का नाम, और कुछ फिल नहीं करना है। यहाँ पर जो है पहचान चिन्ह आपको एडमिट कार्ड पे मिल जाएगा, जो भी आप फिल किए होंगे वही चीज़ कटा छटा का निशान जो होगा यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो दिया गया है आपका आईटीआई एवं संबंधित जिला जहाँ के लिए अभ्यर्थी को आईटीआई कैट के, के प्रवेश पत्र प्राप्त हैं, तो जहाँ आप एग्ज़ाम देने गए थे उसको जो है यहाँ पे मेंशन कर देना है, ठीक है। जो भी जिला में गए थे यहाँ पर जिला का नाम मेंशन कर देना है। मोबाइल नंबर जो है यहाँ पर फिल कर दीजिएगा, ठीक है। मोबाइल नंबर, यहाँ पर आधार संख्या नंबर, यहाँ पर जो है ईमेल आईडी होगा ईमेल आईडी और दिनांक यहाँ पर फिल कर देना है और उम्मीदवार का हस्ताक्षर कर देना है। यहाँ पर फ़ोन नंबर नहीं होगा तो मत फिल कीजिएगा, ठीक है। और ये तो हो गया स्पष्ट। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है सारा डॉक्यूमेंट लिखा गया है और इससे ज़्यादा कोई भी चीज़ नहीं लगता है, ठीक है। आप लोग को स्पष्ट फिर भी कर दे रहे हैं डॉक्यूमेंट, और डॉक्यूमेंट दिखा भी दिए हैं आप लोग को, उस वीडियो को जा कर के ज़रूर देख लीजिएगा, उसमें डॉक्यूमेंट सारा दिखाया गया, गया है जो कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैट्रिक का आप देख सकते हैं समकक्ष परीक्षा का मूल प्रवेश पत्र और जो है अंक पत्र और जो है प्रोविजनल, बस यही तीन जो है आपको ले करके जाना है। रजिस्ट्रेशन वाला होगा तो लेके जाइएगा, नहीं तो वो लगता भी नहीं है, ठीक है। कहीं पर जो है नहीं भी लग रहा है, कहीं पर लग भी जा रहा है। तो बस ये तीन चीज़ ले जाइएगा मैट्रिक का। बाद बाकी जो है सीएलसी और एसएलसी होगा तो वो ले जाइएगा, और ओरिजिनल है तो ओरिजिनल, डुप्लीकेट है तो डुप्लीकेट, या फोटोकॉपी है तो कॉपी लेकर के जाइए। जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट है।
वो लेकर के जाइए, नहीं है कोई भी तो भी नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, आप सभी ले कर के जाइए जितना डॉक्यूमेंट है। अगर सीएलसी नहीं है, फोटोकॉपी है तो भी लेकर के जाइए, नहीं है तो भी counselling कराने, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने ज़रूर जाइए। और जिनका यस कर दिए हैं वो भी जाइए, और जिन फ्रीज कर दिए हैं वो भी जाइए, छोड़िएगा नहीं कोई भी छात्र, क्योंकि बाद में वीडियो हमारा देख रहे हैं और कमेंट कर रहे हैं सर हम फॉर्म कैसे भरेंगे, अपग्रेड नहीं किए हैं, ये सब प्रॉब्लम जो है बाद में आप लोग वीडियो देख रहे हैं, ऑलरेडी उस पर एक वीडियो हमारे चैनल पे उपलब्ध है, तो उसको जाकर के एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है आईटीआई का मूल प्रवेश पत्र, आपके पास एडमिट कार्ड होगा, वो जो है लेकर के जाना है। और यहाँ पर फ़ोटो का जो है छः प्रति नहीं दस कॉपी लेकर के जाइएगा, दस से ज़्यादा ही लेकर के जाइएगा तो ज़्यादा फ़ायदा होगा आपके लिए। दस कॉपी लगता ही लगता है, इसलिए जो है दस कॉपी से ज़्यादा लेकर के जाइएगा। उसके बाद जो है अंचल अधिकारी द्वारा जो है आपका जाति प्रमाण पत्र और जो है आरक्षित कोटि का प्रमाण पत्र जो है आप लेकर के जाइएगा, ठीक है। उसके बाद जो है आवासीय प्रमाण पत्र ज़रूर लेकर के जाइएगा। आवासीय के साथ जो है आप कैटेगरी में जो भी कैटेगरी से आते हैं वो चीज़ लेकर के जाइएगा, ठीक है। और उसके बाद आय होगा तो आय भी जो है ले लीजिएगा, ठीक है। आय कहा नहीं गया है लेकिन ले लीजिएगा। और देख सकते हैं यहाँ पर जो है मूल आचरण प्रमाण पत्र जहाँ पढ़ाई कर रहे हैं वहाँ का हो तो भी लेके जाइएगा। और ये जो है मैट्रिक पास करते हैं तो भी मिलता है, इंटर पास करते हैं तो भी मिलता है, स्कूल कॉलेज दोनों जगह से मिलता है। काफ़ी छात्र इसमें जो है मैसेज कर रहे हैं जो सर हमारा आचरण प्रमाण पत्र नहीं है, तो आचरण प्रमाण पत्र ज़रूर से ज़रूर आपके पास होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो सैनिक कोटा के लिए आते हैं तो वो जो है अपना प्रमाण पत्र देंगे। उसके बाद जो है आरक्षित प्रमाण पत्र तो देना ही देना है। उसके बाद जो है आपका जो है विकलांग होंगे तो मेडिकल सर्टिफिकेट लगेगा, अन्यथा जो है कोई भी सर्टिफिकेट नहीं लगेगा, ठीक है। और उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है आपका जो है जन्म तिथि फिल कर देना है और यहाँ पर जो है कुछ नहीं फिल करना है, उसके बाद जो है छोड़ देना है, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर समझ में आए तो फिल कीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। यहाँ पर जो है आपको जो है वहीं पर सामने में देखिए जांच पद पदाधिकारी के सामने में जो है उम्मीदवार का हस्ताक्षर करना है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है हिंदी में और इंग्लिश में वहीं पर सिग्नेचर करना है, आपको कुछ नहीं फिल करना है, यहाँ पर जो है छोड़ देना है, ठीक है। ये सब जो है यहाँ पर छोड़ दीजिएगा। और देखिए सभी जगह पर जो है आप लोग ड्राफ्ट की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर जो है आपको कैश भी ले लिया जा रहा है, तो आराम से जाइएगा। दस या आपका जो है नौ सौ अस्सी रुपया लग रहा है और जो है सात सौ चालीस रुपया S C S T candidate का लग रहा है, ठीक है। काफ़ी छात्र परेशान थे जो ड्राफ्ट कैसे बनेगा, तो आप लोग का टेंशन नहीं लेना है, आप लोग पैसा लेके जाइए वहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए जो है आरक्षित कोटि का जो है आपका नाम यहाँ पर ओपन मेरिट लिस्ट और यहाँ पर जो है डिस्ट्रिक्ट मेरिट लिस्ट और यहाँ पर जो है संस्थान का नाम और शाखा का नाम, तो ये सब जो है छोड़ देना, आपको जांच पदाधिकारी जो है सिग्नेचर कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद देखिए ये जो है biometric form, तो इसमें जो है biometric form में क्या फिल करना है, यहाँ पर देखिए डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद जो है यहाँ पर डेट मेंशन कर देना है, ठीक है। यहाँ पर कैंडिडेट नेम मेंशन कर देना है। उसके बाद जो है यहाँ पर जो है रोल नंबर मेंशन कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है कैटेगरी मेंशन कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर ओपन मेरिट लिस्ट जो दिया गया है, यहाँ पर जो है यूआर कैटेगरी में जो भी आपका रैंक होगा उसको फिल कर देना है। यहाँ पर जो है कैटेगरी में रैंक जो होगा उसको फिल कर देना है। उसके बाद जो यहाँ पर आरसीजी में जितना रैंक होगा उसको फिल कर देना है। यूडब्ल्यूएस कैंडिडेट है तो यहाँ पर फिल कर देना है। उसके अलावा देखिए यहाँ पर जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल का दिया गया है, तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो है फिर से यूआर उसका कैटेगरी आरसीजी कोटा से आते हैं तो आरसीजी कोटा से आरसीजी कोटा से सिर्फ गर्ल्स आते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है ईडब्ल्यूएस से आते हैं तो ईडब्ल्यूएस का भर देना है। उसका जो है यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर और आधार नंबर फिल कर देना है। इसके अलावा जो है आपको कुछ नहीं फिल करना है। यहाँ पर जो है थंब लगेगा तो वो जो है सामने में लगेगा, यहाँ पर आपको सिग्नेचर सिर्फ कर देना है। उसके अलावा जो है आपको कुछ नहीं करना है, बस इतना चीज़ अगर कर लिए तो आपका कोई भी चीज़ जो है वहाँ पे गलती नहीं होगा। आराम से जाइए, आपका एडमिशन हो जाएगा। काफ़ी छात्र जो है इस फॉर्म को जो है सही से नहीं फिल कर पा रहे थे, इसमें कुछ ज़्यादा करना नहीं है, आराम से फिल कर लेना है। बेसिक डिटेल है, ठीक है, ये सब चीज़ आप लोग आराम से फिल कर सकते हैं। कोई भी वीडियो आप लोग को प्रोवाइड करा जाता है तो उसे जो है पूरा देखा कीजिए, क्योंकि आधा देखते हैं और कमेंट करना शुरू कर देते हैं। पूरा देखिए, उसके बाद अगर नहीं समझ में आता है तो फिर दोबारा देखिए, नहीं समझ में आता है तब जा कर के जो है कमेंट कीजिए तो ज़्यादा अच्छा होगा, आपको रिप्लाई कोशिश किया जाता है जो दे दिया जाए, ठीक है। तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जो है अपना ख्याल रखिए। और चैनल पे पहली बार है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बार बार चेंजिंग होते रहता है आईटीआई का, तो इसलिए जो है चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो जब भी वीडियो अपलोड होगा तो आपको जो है मिलता रहेगा, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, क्योंकि काफ़ी छात्र बाद में आते हैं और जो है कमेंट करते हैं सर हमारा ये कैसे होगा, ये पता नहीं है, वो पता नहीं है। तो देखिए चैनल को जब भी पहली बार आते हैं Naveen gk gs चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जो है ये चैनल सिर्फ आईटीआई को हेल्प कर रहा है, ठीक है। आप सभी को जो है जो भी होगा सही जानकारी प्रोवाइड कराया जाएगा, कोई भी गलत जानकारी हमारे द्वारा नहीं प्रोवाइड कराया जाएगा। और ख़ुद का एक्सपीरियंस है और जो है आप लोग का साथ और सहयोग से जो है ये चैनल आगे बढ़ रहेगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.